अगर आप एक बिगिनर ग्राफिक डिज़ाइनर हो या canva पे डिज़ाइंस बनाते हो तो आपको एक चीज़ में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती होगी, वो है किसी भी ऑब्जेक्ट का रिफ्लेक्शन ऐड करना। तो आज का ये ट्यूटोरियल इसी चीज़ के रिलेटेड है कि आप किस तरह से किसी भी ऑब्जेक्ट का रिफ्लेक्शन ऐड कर सकते हैं, उसमें उसकी opacity आ जाए, उसमें उसकी length आ जाए, उसमें उसकी ब्लरनेस आ जाए, हर एक चीज़ परफेक्टली बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से canva को यूज़ करते हुए सिर्फ एक क्लिक से किसी भी ऑब्जेक्ट का परफेक्ट रिफ्लेक्शन ऐड कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस ट्यूटोरियल को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना कर सकें। तो इसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूं canva। तो सिंपली मैं गूगल पे आके यहाँ पे सर्च करूंगा canva dot com। अगर आपने अभी तक अकाउंट नहीं बनाया तो आप इसका अकाउंट बना लें, बड़ा सिंपल है। सिंपली आपने अपनी ईमेल से लॉगिन कर लेना है और इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। तो आपने कोई एक साइज सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैं सिंपल वीडियो का एक फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब जिस भी ऑब्जेक्ट का आपने रिफ्लेक्शन ऐड करना है वो ऑब्जेक्ट आपने यहाँ पे अपलोड कर लेना है। लेट सपोज मैंने इस कार का रिफ्लेक्शन ऐड करना है, तो सबसे पहले मैं इस कार का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव करूंगा। तो सिंपली मैं एडिट फोटो में आके रिमूव बीजी रिमूवर में इस पे अप्लाई करता हूं। अगर आपके पास canva Pro नहीं है तो आपके पास ये वाला टूल नहीं होगा। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप सिंपली रिमूव डॉट बी जी की एक वेबसाइट है, वहाँ पर आप इसको अपलोड करेंगे और देन उसके बाद आप उसका बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ आती तो मेरा ही एक ट्यूटोरियल मौजूद है, how to remove the background of any image by Hammad Hamid, आपको वो ट्यूटोरियल मिल जाएगा। अब इसका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। अब इसका मैं बैकग्राउंड कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज करना चाह रहा हूँ, तो इसका बैकग्राउंड कलर मैं कोई भी कर देता हूँ, लाइक। तो अब आते हैं मेन पॉइंट पे कि किस तरह से इसका रिफ्लेक्शन ऐड करना है। तो आपने ऐप्स के ऑप्शन में आ जाना है। आने के बाद आपने यहाँ पे लिखना है ईजी रिफ्लेक्शन। इस तरह का इसका आइकन होगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है, क्रिएट अ रिफ्लेक्शन पे क्लिक कर लेना। अब ये आपसे पूछ रहा है अबव आए या बिलो आए या राइट आए या लेफ्ट आए, किस तरह से उसका रिफ्लेक्शन आए। तो मैं इसका रिफ्लेक्शन बिलो में ऐड करूंगा। देन उसके बाद बाद मैं ऑफसेट की बात कर सकता हूँ कि ऑफसेट कितना को ऑन होना चाहिए। मैं यहाँ पे इसको एडजस्ट, opacity कितनी होनी चाहिए रिफ्लेक्शन की, कम या ज़्यादा, ऐड टू डिज़ाइन करूँगा तो ये इसका रिफ्लेक्शन ऐड होके आ गया है। अब इसको मैंने अपनी मर्जी से एडजस्ट करना है, मैं इसका रिफ्लेक्शन कितने साइज़ का चाह रहा हूँ, किस तरह से जा रहा हूँ, इसको मैं आपको एडजस्ट करके दिखाता हूँ। ले जी, इस तरह से मैंने इसका रिफ्लेक्शन ऐड कर दिया है। उसके अलावा अगर आपके पास कोई इमेज ऐसी है कि जिसमें कार स्ट्रेट है तो उसका रिफ्लेक्शन और भी ज़्यादा मज़े का आपको ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा आप इसमें डिफरेंट इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे आके एलिमेंट्स में आके लिखता हूँ shadow.
और इस वाले रिफ्लेक्शन को मैं बैकवर्ड सेंड करूँगा। लाइक इसको मैं सेंड टू बैक कर देता हूँ। लेयर्स के ऑप्शन में जाके मैं सेंड टू बैक कर दिया इसको। अब ये देखें कि इसका रिफ्लेक्शन कितना सूट कर रहा है, इस पर रिफ्लेक्शन ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आप डिफरेंट इमेजेस का, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स का रिफ्लेक्शन ऐड कर सकते हैं। चाहे आप कोई भी डिज़ाइन जनरेट कर सक कर रहे हैं, उसमें pen, पेंसिल, कैंस, कोई एक प्रोडक्ट है जिसका आप रिफ्लेक्शन ऐड करना चाहते हैं, उस उसका रिफ्लेक्शन ऐड कर सकते हैं। ये एक बड़ा क्विक और ईजी ट्यूटोरियल है। अगर आप किसी भी इमेजेस का रिफ्लेक्शन बनाएँ या किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट पे काम करें तो I would request कि आप मुझे उसको Instagram पे ज़रूर शेयर करें ताकि मैं भी देखूं कि आप कितने क्रिएटिव हैं और आपने क्या सीखा है। उसके अलावा अगर कोई चीज़ मिस हो गई है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video. अगर आप अपनी किसी भी इमेज को कार्टून या एनाइम में चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो पर क्लिक करके आप ये वीडियो मेरी देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया है कि आप किस तरह से अपनी इमेज को कार्टून में चेंज करेंगे।